नमस्कार डेस्नी स्टार में आपका स्वागत है मेरा नाम दॉक्टर प्यूश दूबे है मैं वैदिक एस्टॉल्जर और राइड़ेजी दॉक्तर आज हम बात करने वाले वैदिक न्यूमरालजी जी हां यह ब्रिगू सहिता का मैथड है बेसिकली हमारे यहां वैदिक जोति अलग अलग नमबर महाश्ची भिगू ने भी दिये भी तो जो मैं आज मेथड बताने वाला हूं भिगू सही या आपके पास कोई क्लाइंट आता है तो बहुत सारे प्रेशनों का उत्तर दे सकते हैं सिर्व नाम के बेस्पेस के लिए बढ़ डिटेल की ज़रूरत नहीं जैसे कोई क्लाइंट पूसता है कि ये इंसान हमसे पैसे उधार मांग रहा है देना चाहिए इसको पैसे उधार आपको किसी इंस्ट्टूट ऑगनायाशन बिजनेस का नाम चूज करना इस बुजनेस पार्टनरशिप करने बिजनेस पार्टनर्शिक रिलेशन्षिप को आप देख सकते हैं वह नेटिव आपके लिए सपोर्टिव के नाम तो कोई भी नाम है उसमें जितने अल्फाबेट आए उनके जो नंबर एसाइन किये वह आप नोट कर देंगे उसके बाद उस नंबर को रिवर्स कर देना रिवर्स करने के बाद जो टोटल आ रहा है उसको ट्वैल से डिवाइट करना है बारा राशी होती है बारा भाव होते हैं तो ट्वैल से डिवाइट करने पर जो रिमेंडर आए जो रिमेंडर आए वो काल पुरुष में किस राशी को डिनोट कर रहा है वो राशी आपको लेनी है तो आप इसको दो तरीके से उस गर सकते हैं, कि दो लोगों का नाम लिया दोणों से calculation किया जो reminder आया उससे देखा कि एक का reminder दूसरे के reminder से किस भाव में पढ़ रहा है दूसरा आप ये भी देख सकते हैं कि किसी native के नाम से reminder जो राशीilles के नाम से reminder जो राशी के आ रही वो ये बताएगी कि उस native का overall theme क्या होने वाला लाइगा पूरा focus कहां रहेगा पाकि इसके लावा जब आप दो लोगों के नाम को compare करेंगे तो दोनों लोगों के नाम से जो remainder आएगा उस एक राशी से दूसरी राशी किस भाव में पढ़े उसके according आपको पता चल जाएगा कि supportive है कि नहीं तो पहले जैसे example पहले मैं आपको alphabet के number बता देता हूँ उसके बाद example तो इसमें आप देखें का टा पा और या इनको one number दिया गया का टा पा और या उसके बाद आ गया खा था फा और रा था था पा और रा को two number दिया गया ठीक है उसके बाद गा अड़ा बा और ला इनको three number दिया गया फिर घा अड़ा ठीक है धकन वाला जो होता है ठीक है और उसके बाद भा और वा इन सब को चार number दिया गया उसके बाद अगा, फिर अड़ा, फिर मा और फिर शा मिलाजelli साल जो शबन लिखते है तो इनको 5 नंबर दिया गहे है उसके बाद चा प सी इनको श नंबर dł धिया गहे है शा कौन सा जो जैसे अप अपसंपोष लिखते वो वाला शॉद दी ति उसके बाद 6 था और 7 सा जो है सुपारी वाला 7 वाला वाला पिर ये इनको इंको ऐंट नमबल तिए गया है फिर जा और धा ती इनको नाइन नमबल दिया उसके बाद त्रा और नौ इनको जो है जिरो नंबर दिया गी तो यह अलग लग अलफाबेट के नंबर है कोई कंफ्यूजन भी होगा तो मैं उसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंशेट कर दूँगा अलग अलग अलफाबेट के क्या नंबर की लिस्ट है तो वहां से आप अब करना क्या है जैसे भी एक्जांपल लेते हैं अभी एलेक्शन का टाइम चल रहां तो मैं एक्जांपल से पहले बता दूँ कि देखें बेसिकली हम यहां पर यह नहीं देख रहा है कि हम किसी पार्टी के सपोर्ट करने वाले ऐसा कुछ नहीं है पॉलिटिक से भी यहा तो बीजेपी को और मोदी जी को लेते हैं जैसे मोदी जी का अगर मैं सरनेम उसको नाम सबसे ज़्यादा पॉपुलर हो उसको ही लेना है तो पहले हम बीजेपी के लिए और मोदी जी के उससे कंपेर करते हैं तो अगर आप बीजेपी के लिए कंपेर करेंगे तो बीजेपी में तीन अलफा बेटा रहे है बा जा और पा इसमें मात्रा को नहीं लेना तो आप इसके लिए देखिए बा को जो नंबर दिया गया ल करेंगे तो 183 हो जाएगा अब इस 183 को 12 से डिवाइट तो जब आप 12 से डिवाइट करेंगे तो रिमेंडर आएगा 3 तीन नंबर जैमिना इराशी को रिप्रेजन करता है त्री यह हो गया अब लेते हैं मोदी जी को ठीक है तो अगर आप मोदी लिखें तो मोदी में जो है मा और दा आता है तो मा के लिए जो दिया गया है वो दिया गया फाइब नंबर और दा के लिए दिया गया है एट नंब तो आगया 58, उसको अगर आप reverse करेंगे तो 85 हो जाए, अब 85 को अगर आप 12 से divide करते हैं तो 1 आए रिमेंडर, ठीके तो 1 नमबर Aries को represent करता है, तो BJP के लिए जो रिमेंडर आया था, वो आया था 3 नमबर जैमिनाई और मोधी जी के नाम से जो रिमेंडर आ रहा है, सर्नेम से वो आ रहा 1 नमबर Aries, आप दोनों में compare कीजे, BJP का जो रिमेंडर आया, उससे मोधी जी को compare कीजे, तो उनके लिए जो आया था, BJP के लिए 3 नमबर जैमिनाई आया था, मोधी जी के नाम से रिमेंडर आ रहा 1 नमबर Aries, तो जैमिनाई से Aries 11 था, या जैमिनाई लगन से आप काउंट करें, Aries 11 में आता है, 11 था लावस्तान, गेन का है, विश्ट फुल्फिल्मेंट का, तो आप देखें, जब से मोधी जी आए हैं BJP में, आप देखें, BJP को उससे फायदा ही हो रहा है, continue पार्टी ग्रो कर रही है, टीक है, election जीत रही है, जिस भी तरीके से का ह इस तरीके से आप देख सकते हैं, कोई आदमी आपके इंस्टिट्यूट के लिए फेवरेवल है की नहीं, आपके लिए सपोर्टिव है की नहीं, आप अपने नाम हो, उसके नाम का निवेंडर निकाल के उसको कंपेर के लिए एक और एक्जामपल लेते हैं, दूसरी रूल इसको रिवर्स करेंगे तो 731 आए गया, आप इसको 12 से डिवाइट करेंगे तो 11 आए गरेंगे, तो 11 नमबर मतला एक्वेरियस राष्ट्री, तो पहले तो मैं आपको बता दूं, अगर 11 नमबर आया ठीक, अगर आप कॉंग्रेस का जो चार्ट देखेंगे, जब कॉंग् अगरेस का जो पाइसीज लगन है, वहाँ पे अगर कॉंग्रेस के नाम से जो रिमेंडर आ रहा हो, 11 नमबर मतला एक्वेरियस राष्ट्री, तो मील लगन के लिए वह एक्वेरियस राष्ट्री बारवें भाव में आती, 12 तो 12 हाउस क्या बताता है, तो कॉंग्रेस का जो establishment हुआ था, कॉंग्रेस जो बनाई गई तो बनाई गई इसलिए गई थी, फॉर्णर से लड़ने के लिए, अंग्रेजों से लड़ने के लिए, या freedom struggle के लिए, तो 12 हाउस क्या freedom का है, मुक्ती का है, मोक्ष का है, फॉर्णर का है, फॉर्णर से लड़ना था, देश को आज चार्ट से भी compare कर सकते हैं, उसके नाम का जो remainder राश्री आ रही हो किस हाउस में हो, अभी आप देखे ना Congress पे जो blame लगता है, मैंने पहले का इसको quality size मत कीजेगा, ठीक है, जो भी आप देखे, अपोजीशन वाले blame लगाते हैं, बीजेपी वाले जो भी, ये foreign से funding ले रहे ह जो भी चीज़ें आपी उसमें foreign involvement जरूर होता है, आप इस election में भी देखते हैं, कि बहुत सारे उनके लीडर ने जो foreign गये, कुछ speech दे दिया, कुछ भी होगा, कहीं न कहीं Congress का पूरा theme, positive या negative, foreign centric हो तो foreign का बहुत important होला, विदेश्री ताक्तों से लड़ना है, विदेश् place foreign है, ये कहने का उसको unnecessary मत लीज़ें, तो ये हो गया, अब दूसरा देखते हैं, अगर राहूल गांदी जी का नाम है, तो उनका जो सबसे popular name यूज़ होता हो राहूल, ठीक है, तो अगर आप राहूल से compare करें, तो आप देखेंगे उसमें तीन अलफा बेटा रहे है, रा हा अल्ला, तो रौ जो है, उसको two number दिया गया, हा को eight number दिया गया, अल्ला को three number दिया गया, तो आगया 283, अब 283 को आप reverse करेंगे, तो 382 हो जाएगा, 382, उसको 12 से divide, तो उसको 12 से divide करने पर 10 remainder आए, ठीक है, 10th sign क्या होता है, Capricorn यानि मकर राशी, अभी हमने देखा था, Congress के नाम से जो remainder आ रहा था, वो आ रहा था 11 number Aquarius राशी, राहुल गांदी जी के नाम से जो आ रहा है, वो 10 number Capricorn यानि मकर राशी, तो 11 number यानि कुम राशी से मकर राशी बारवे भाव में आ था, 12th house, 12th house loss का है foreign का, तो आप देखे, राहुल गांदी जी के आने से क्या impact का यूस कर सकते हैं, किसी को पैसे उधार देने हैं, मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे को इनसान आपके लिए favorable है, partnership, friendship, किसी भी तरीके से institute का नाम, organization का नाम, business का नाम रखना है, किसी को hire करना है, कोई आदमी आपको support करेगा कि नहीं करेगा, यह सारी चीज में आपको इसमें मिल ज़र आ रहा है, कि उसकी overall life का theme फोकस किदर होना, और सबसे अच्छी बात है, कि इस method में आपको जो है, उसकी ज़रूरत नहीं, बर डीटेल्स की ज़रूरत नहीं, बर डीटेल्स की ज़रूरत नहीं, तो नाम में ही सब कुछ रखता है, आप यह समझे, नाम से आप बहुत नहीं देख सकते हैं, कि उसके नाम से आप देख सकते हैं, कि उसके चार्ड में क्या-क्या combination बनना होगे, कितना rise करेगा, क्या करेगा, married life का theme, relationship का theme, आप नाम के ही base पे life के सारे major event टाइम कर सकते हैं, नाम से आप transit चेक कर सकते हैं, इसके अलावा बहुत सारे snapshot method होते हैं, इ इस एज में ये event होगा, आपकी life में इस एज में ये event होगा, इस एज में ये event होगा, तो आप लोग इसको study कीजे और test कीजे और अपना feedback comment section में share कीजे, और video को like कीजे, channel को subscribe कीजे, thank you, namaste.